किसी गरीब औरत के एक बेटा था, पैसे वालों के यहां चौका बासन करके वो अपनों और बेटे का पेट पालती थी, बेटों को कभी धंके कपड़े नहीं पहना सकी और नहीं कभी उसके लिए खिलावना ला सकी, एक दिन चौका बरतन के लिए काम पर गई और उसके बदल तेरी लिए पैजार से क्या लाँ, बेटे ने जग जवाब दिया, धोल आना मा, मेरे लिए एक धोल ले आना, मा जानती थी कि उसके पास कभी तेने पैसे नहीं होंगे, कि वो बेटे के लिए धोल खरी सके, वो बाजार गई, वहाँ अनाज बेचा, और उन पैसों से कुछ बेशन और नमक खरीदा, उसे दुख था, कि वो अपने बेटे के लिए कुछ नहीं ला पाई, वापस आते हुए, रास्ते में उसे लखड़ी का एक सलोना टुकड़ा दिखा, उसने उसे उठा लिया, और आकर बेटे को दे दिया, बेटे को कुछ सवन मीं नहीं आया, कि आखिर वो उसका क्या करे, फिर वो खेलने के लिए गया, तो उसे अपने साथ ले गया, एक बुढ़िया चूले में उपले जलाने की कोसिस कर रही थी, पर गीला होने के कारण उपलो ने आग नहीं पकड़ी, चारो तरब धुआहे धुआ फैल गया, धुए से बुढ़िय मेरे पास लकड़ी का टुगड़ा है, चाहो तो उससे आग जला लो, बुढ़िया बहुत खुशी, उसने चूला जलाया, रोठिया बनाई और एक रोठी लड़के को दी, रोठी लेकर वो लड़का चल पड़ा, चलते चलते उसे एक कुमारी मिली, उसका बच्चा बच्चे को दे दी, बच्चा चूप हो गया, और बगर बगर खाने लगा, कुमारी ने उसका बहुत गुन माना और एक घड़ा दिया, वो आगे बढ़ा, चलते चलते नदी पर पहुचा, वहाँ उसने धोबी और धोबीन को जगड़ते हुए देखा, लड़के ने रुक जगड़ा मत करो, मेरा घड़ा लेलो, इतना बड़ा घड़ा पाकर धोबी खुश हो गया, बदले में उसने लड़के को एक कोट दिया, कोट लेकर लड़का चल पड़ा, चलते चलते वो पूल पर पहुचा, वहाँ उसने एक आदमी को ठंड से ठी तुरते देखा, बिच और मेरा कुर्ता तक उतरवा लिया, लड़के ने कहा चिंता मत करो, लो ये कोट पहलो, आदमी ने कोट लेते वे कहा, तुम बहुत भले हो, मैं तुम्हे एक घड़ा भेंट करता हूँ, लड़के ने घड़ा लेलिया, थोड़ा आगे उसने एक बरात को देखा, लेकिन द दूले के लिए घोडा नहीं है, जो घोडा लेने गया, वो अभी तक लोटा नहीं, दूला पैदल तो चलने से रहा, पहले ही बहुत देर हो गई है, कहीं विवाह का मोर्त न निकल जाए, लड़के ने उन्हें अपना घोडा दे दिया, सब की बाचे खिल गई, दूले ने लड़के से पूछा, कि उसके लिए क्या कर सकता है, लड़के ने कहा कुछ खास नहीं, आप मुझे बस एक धोल दिला दे, दूले ने धोल बजाने वाले से उसे धोल दिला दिया, लड़का भागा भागा घर पहुचा, और धोल बजाते ही मा को बताया, कि उसकी दिल करने वाला कोई न कोई आ जाता है, दूसरों की सेवा, दूसरे के चेहरे पी मुसकान, इस कहानी का मूल अर्द है, मुझे उमीद है आपको पशंद आई होगी